How to delete Instagram message from both sides दोस्तों क्या आप अपने Instagram के message को दोनों side से delete करना चाते हैं तो आप सही वीडियो पर आए हैं आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Instagram के message को दोनों side से delete कर सकते हैं तो चलिए गाइस वीडियो को इस टार्ट करते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को subscribe और bell icon को press करना है यहाँ पर आपको इससे interesting videos मिलते रहेंगे दोस्तों Instagram के message को दोनों तरफ से delete करने के लिए आपको Instagram app open कर लेना है और यहाँ से आपको उस charts को open करना है जिसको आप दोनों तरफ से delete करना चाते हैं तो यहाँ से मैं उस chart को open कर लेता हूँ for example यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस account को अभी अभी message send किया है अगर आप इसको दोनों तरफ से delete करना चाते हैं तो बस आपको इस पर long press करना है, जैसे ही आप long press करेंगे तो, यह pop up आ जाएगा, और यहाँ पर आपको option दिखाई दे रहा है, unsend, तो इस option पर आपको click करना है, जैसे ही आप उस option पर click करेंगे तो, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह message जो है, बोज side से delete हो चुका है, तो इस तरह आप इस trick की मदश से, Instagram के message को दोनों तरब से delete कर सकते हैं, Instagram के message को दोनों तरब से delete करने के लिए, बस आपको उस पर long press करना है, और जैसे ही आप उस पर long press करेंगे, तो यह pop up आ जाएगा, यहाँ से आपको un-send पर click करना है, जैसे ही आप un-send पर click करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, वो Instagram message जो है, delete हो चुका है, तो इस तरह आप इस trick की मदश से, Instagram के message को दोनों तरब से delete कर सकते हैं, उम्मिद करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ऐसे और interesting वीडियोज पाने के लिए, इस ट्रेयान को subscribe केजिए, thanks for watching it.